वेलकम स्टुरेंट टोडेज वीडियो वी आर गोइंग तो लर्न अबाउट एक्वेशिंस रिडिशिबल टो पेर उफ लीनियर एक्वेशिंस इसमें यह देखेंगे के कुछ ऐसे एक्वेशिंस हैं जिसमें दो वीरियेबल हैं बट दे आर नॉट लीनियर अब कुछ 4 y y is equal to 8 now 6 upon x minus 1 plus 3 upon y minus 2 is equal to 0 जिह जितने भी क्वेशिंस हैं यह पrMP उन्ये डियो हैं भर टेयर नॉट लीनियर नहीं है तो हम इनको क्रिए डियूस करेंगे रेडियूस करेंगे जन्हें बनाएंगे अब किस Сब्युकी से लेनिया मनाएं लूब को कोई example लेकर हम solve करेंगे तो आपको फुद बहुत समझ में आ जाएगा तो हम एक question ले लेते हैं अब इस question के अंदर आप देखिए example number 1 है, यह solve example है 4 upon x plus 5 by y is equal to 7 3 upon x plus 4 by y is equal to 5 अब यह जो equation है यह equation linear equation into variable नहीं है chapter के start में हमने पढ़े थे कि ऐसे equation linear equation into variable नहीं होते इन equations को हम linear equations into variable बनाएंगे और solve करेंगे और x और y के values मालुम करेंगे तो समय पहले मैं यह दो equations को लिख लेता हूं अब हमने equations को लिख लिया है अब इस equation को हम इस तरह के से भी लिख सकते हैं ऐसा लिखा जा सकता है 4 into 1 by x plus 5 into 1 upon y is equal to 7 और दूसरी वाल equation को हम इसी तरह के से लिखेंगे इस तरह से 3 into 1 by x plus 4 into 1 by y is equal to 5 ओके, we can write the above equation like this अब in this equation आपको जो है यह substitute करना है यह assume करना है कि आप क्या करेंगे let 1 by x is equal to m and 1 by y is equal to n नहीं करेंगे 1 by x का value हम m लेंगे और 1 by y का value हम n assume करेंगे तो equation हमारी क्या बन जाएगी देखिए तो यह हो जाएगी equation 4m plus 5n is equal to 7 इसको मैं equation number 1 नाम दूँँगा और उसके बाद 3m plus 4n is equal to 5 इसको मैं equation number 2 नाम दूँगा क्लियर है यहां तक हमने क्या किया 1 by x की जगा हमने रख दिया m और 1 by y की जगा हमने रख दिया n हर equation के अंदर 1 by x की जगा पर हमने रख दिया m और 1 by y की जगा रख दिया हमने n अब फर्दर इसको solve करते now these equations reduce to the linear equation in two variables अब यह linear equation में convert हो गई है अब इसके आगे का method तो आप अच्छी तरह जानते हैं कि सरीके solve करेंगे या हम elimination method का use करेंगे या substitution method का use करेंगे graphical method है उसके बाद grammar का rule भी है चलिए यहां पर हम elimination method का use करते हैं eliminate करेंगे किसी एक term को eliminate करने के लिए हमें क्या करना है यहां पर m का coefficient 4 है equation number 1 को 3 से multiply करेंगे तो 4 हो जाएगा equation number 2 को अगर 4 से multiply करेंगे m के coefficient same हो जाएगे और same हो जाएगे तो जब हम minus करेंगे दो equations का m का जो variable रहेगा वो 0 हो जाएगा तो आपको लिखना पड़ेगा आप लिखेंगे multiply equation 1 by 3 and equation 2 by 4 equation number 1 को 3 से multiply करेंगे तो पूरी equation को multiply करना पड़ेगा यानि कि left hand side को भी और right hand side को भी तो यह हो जाएगा 3 forza 12 m plus 3 forza 15 n is equal to 3 7 za 21 अब इसको equation number 3 देंगे और इसी तरीके से equation number 2 को 4 से multiply करेंगे 4 forza 12 m plus 4 forza 16 n is equal to 4 forza 20 इसको हम देंगे equation number 4 ओके clear है student अब equation number 3 और equation number 4 को हम क्या करेंगे अगर हम यहाँ पर minus कर देंगे तो जो है m वाला term 0 हो जाएगा eliminate हो जाएगा तो हम यहाँ पर इस तरीके से लिखेंगे अब लिखेंगे subtract equation 4 from equation 3 equation 3 मेंस equation number 4 minus करना है तो यहाँ पर हम लिख लेंगे equations तो मैं लिखता हूँ 12m plus 15n is equal to 21 और 12m plus 16n is equal to 20 जब हम subtract करते हैं तो क्या हो जाएगा जो हो रहेंगे sign वो change हो जाएगे यह minus हो जाएगा यह भी minus हो जाएगा जो change sign है मैं bracket में लिख रहा हूँ यह भी minus हो जाएगा तो यह हो जाएगा 12m minus का और 12m plus का यह हो गया 0 अब हम क्या करेंगे 16 मेंस 15 minus करेंगे तो आपको मिलेगा minus n और 21 मेंस 20 minus करेंगे तो आपको मिलेगा 1 then n is equal to minus 1 n का value मिल गया है minus 1 अब हम n का value equation number 1, 2, 3, 4 में से कोई equation में हम रख सकते हैं तो हम n का value equation number 1 के अंदर रखेंगे equation number 1 क्या है देखे equation number 1 is 4m plus 5n is equal to 7 this is equation number 1 इसको हमने बाद में 3 से multiply किया था अब n का value क्या रखना है हमें minus 1 रखना है n is equal to minus 1 then 4m plus 5u into minus 1 is equal to 7 हो जाएगा ये 4m अब 5 को minus 1 से multiply किये तो minus 5 is equal to 7 then 4m is equal to 7 or this minus 5 will become plus 5 when we take this minus 5 to the right hand side of the equal to sign then this will become plus 5 then 4m is equal to 7 plus 5 12 then m is equal to 12 upon 4 then m is equal to 4 1 is a 4 4 3 is a 12 then m is equal to 3 आपको m का value मिल गया है 3 and n का value मिल गया है minus 1 but m is equal to 1 by x but m is equal to 1 by x and n is equal to 1 by y okay so m की जगा 1 by x रखेंगे और n की जगा 1 by y रखेंगे then 1 by x is equal to what 3 हो जाएगा and n का value हो जाएगा sorry n की जगा रखना है हमें 1 by y then 1 by y is equal to minus 1 okay so m अब इसके आगे हम क्या करेंगे x को इधर लाएगे 3 को इधर लाएगे अब इसी तरीखे से हम क्या करेंगे y को इधर लेकर आएगे then 1 upon minus 1 is equal to y then y is equal to 1 upon minus 1 means minus 1 so these are the values of x and y x is equal to 1 by 3 and y is equal to minus 1 अब पाइनल अंसर इस तरीखे से लिख सकते हैं the solution of the given equation is x is equal to 1 by 3 and y is equal to minus 1 okay okay clear हो गया student this is the solution of these type of equations इसमें से अपने को reduce करना है linear equation में उसके बाद इनको solve करना है चली हम next question देखते हैं अब हम example number 2 देखते हैं students यहाँ पर जो equation नज़र आ रहे है वो linear equation ने two variable नहीं है तो हमें linear equation में हमें convert करना पड़ेगा तो अब इसको convert किस तरीके से करेंगे वो हम देखेंगे तो सब में पहले मैं इस equation को इस तरह लिखूंगा 4 into 1 upon x minus y plus 1 upon x plus y is equal to 3 और दूसरी equation को इस तरह हम लिखेंगे अब यहाँ पर 1 upon x minus y और 1 upon x plus y तो हम यहाँ पर assume करेंगे let आप लिखेंगे इस तरह let 1 upon x minus y is equal to m and 1 upon x plus y is equal to n तो आपको 1 upon x minus y की जगा m रखना है और 1 upon x plus y की जगा n रखना है तो हम equation को लिख लेंगे तो equation जो हो जाएगी पहली वाल equation 4 और 1 upon x minus y की जगा हम लिखेंगे m plus 1 upon x plus y की जगा आप लिखेंगे n is equal to 3 यह equation number 1 हो गएगी तो हम दूसरी equation लिखेंगे 2, 1 upon x minus y की जगा हम लिखेंगे m minus 3 1 upon x plus y की जगा लिखेंगे हम n is equal to 5 इसको हम देंगे equation number now this equation reduced to the linear equation in 2 variable अब हम इनको यहाँ पर m और n के values मालूम करेंगे तो m और n के values मालूम करने के लिए आपको procedure मालूम है तो हम elimination method का use करेंगे तो मैं क्या करता हूँ? यहाँ पर आप देखेंगे के n का coefficient 3 है और equation number 1 में n का coefficient 1 है अगर मैं equation number 1 को 3 से multiply कर देता हूँ तो equation number 1 में 3n हो जाएगा और equation number 2 में already 3n है, plus का 3n, minus का 3n यह eliminate हो जाएगा तो चलिए equation number 1 को हम 3 से multiply करते हैं और इस तरह के से इसको हम लिखेंगे multiply equation 1 by 3 अगर आपको equation number 2 और equation number 3 पर ही गोर करना है क्योंकि equation number 1 से ही हमने equation number 3 बनाई है equation number 2 और equation number 3 में अगर आप यह दोनों का addition कर देंगे यहाँ पर minus का 3n, plus का 3n यह cancel हो जाएगा, eliminate हो जाएगा तो आप इस तरह के से लिखेंगे adding equation 2 and equation 3 ओके, equation 2 और 3 को add करना है, तो equation number 2 क्या है 2m minus 3n is equal to 5 और equation number 3 है 12m plus 3n is equal to 9 तो हम यहाँ पर add करते हैं तो जब हम दो equation को add करते हैं तो जो उनके sign रहते हैं, same रहते हैं, कोई change नहीं होता तो यहाँ पर plus का 3n, minus का 3n यह eliminate हो गया, यानि कि खतम हो गया, 0 बन गया अब 12m और 2m आपको मिल जाएगा 14m is equal to 9 plus 5, 14 हो जाएगा चलो further solve करेंगे इसको then m is equal to 14 upon 14 हो जाएगा यह, then m is equal to 1, okay, student clear है यहाँ तक, m का value मालूम हो गया अब हम n का value मालूम करेंगे, student m का value हमें मिल जाएगा है 1, तब आप क्या करेंगे, m का value को equation number 1 के अंदर रखेंगे, तो आप लिखेंगे, put m is equal to 1 in equation 1, equation 1 को नजर आ रहे हैं, यह वाली value of m is 1 plus n is equal to 3, then 4 वन्जा, 4 plus n is equal to 3, then n is equal to 3, and this 4 will become minus 4, when it goes to the right hand side of the equal to sign, then n is equal to minus 1, student m is equal to 1 मिल गया है, और n is equal to minus 1 मिल गया है, लेकिन अपने को यह मालूम है, कि m का value, जो 1 upon x minus y है, और n का value है, 1 upon x plus y, जो हमने अभी let किये थे, तो यहाँ पर m की जगा पर हम 1 upon x minus y रखेंगे, और n की जगा 1 upon x plus y रखेंगे, तो m की जगा पर मैं रखूंगा, 1 upon x minus y is equal to 1, और n की जगा पर रखेंगे, 1 upon x plus y is equal to minus 1, ओके, इसको हम solve करेंगे, तो यह हो जाएगा 1 is equal to 1 into x minus y, 1 upon x minus y जब equal to sign की जब इदर आएगा, तो इसके multiplication में आजाएगा, चलिए, 1 is equal to, 1 को अगर x minus y से multiply करेंगे, तो x minus y, then we get x minus y is equal to 1, okay student, now solve this, 1 is also, then 1 is equal to minus 1, और यह x plus y जब इदर आएगा, तो इसके multiplication में आएगा, multiply by x plus y, then 1 is equal to minus 1 को x plus y से multiply करेंगे, minus 1 को x से करेंगे तो minus x, और minus 1 को y से करेंगे तो minus y, then we will get minus x minus y is equal to 1, okay student, अब हमें यहाँ पर दो equation मिल गई है, पहली equation मिल गई है, x minus y is equal to 1, और दूसरी equation मिल गई है, minus x minus y is equal to 1, okay student, इसको equation number 4 बोल देंगे हम, और इसको equation number 5 बोल देंगे, अब देखिए equation number 4 और 5 को आप देखिए, equation number 4 और 5 के अंदर, आप अगर इनको add कर देंगे, तो आपको x और y के values मिल जाएंगे, अगर आप add करेंगे, तो मैं लिखत and equation 5, okay, then equation 4 is x minus y is equal to 1, और equation 5 is minus x minus y is equal to 1, जब इन दोनों का हम addition करते हैं, तो science के अंदर किसी खिसम कभी change नहीं आएगा, तो यहाँ पर आप देख रहे है, minus x और plus x यह cancel हो गया, और उसके बाद, minus y minus y यह हो गया, minus 2y, and then 1 plus 1 यह हो गया, 2, then minus y is equal to 2 upon 2 जाएगे, then minus y is equal to 2 upon 2, minus y is equal to 1, then y is equal to minus 1, okay, अब इस y का जो value है, इसको हम किस equation number 4 और 5 में से किसी equation में रखते हैं, तो आपको x का value मालू हो जाएगा, तो आप लिखेंगे, put y is equal to minus 1 in equation 4, equation 4 is x minus y is equal to 1, अब आपको y का value क्या रखना है, minus 1 रखना है, then x minus और y का value है, minus 1 is equal to 1, then this minus minus get plus 1 is equal to 1, then x is equal to 1, this plus 1 will become minus 1, then x is equal to 0, तो आपको यहाँ पर x का value मिल गया है, 0 और y का value मिल गया है, minus 1, तो आप final answer लिखेंगे, the solution of given equation is, x is equal to 0 and y is equal to minus 1, we hope that you have understood total solution of this question, so thank you for watching our videos.